नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel learn to invest में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों आज एक और पोर्टफोलियो को हम रिव्यू करेंगे। तो जिनका ये पोर्टफोलियो है इनका नाम है अर्पण एंड इनका एज है थर्टी फोर ईयर्स। ये गुजरात में रहते हैं एंड इनका जो पोर्टफोलियो का साइज़ है ये है थ्री पॉइंट सेवन सिक्स लैक्स का। तो इन्होंने बताया that I am a baker in profession, I started investment from January two thousand twenty one. तो एक साल पहले से ये रैंडमली इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। I started watching your video from last few month, kindly review my portfolio. Okay, and इनका बेसिक क्वेश्चन ये है कि कौन से स्टॉक्स में एंड सेक्टर्स में जो एलोकेशन उसको इंक्रीज करना चाहिए एंड ये डेढ़ हज़ार रुपये का मंथली एस I P कर सकता है अपने पोर्टफोलियो में for next five years and अपने पोर्टफोलियो को नेक्स्ट टेन ईयर्स के लिए ये होल्ड करने वाले for his future goals. Okay, and इसके अलावा अभी इनके हाथ में तीस हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट करने के लिए तो कौन से high C A G R growth stock में ये इन्वेस्टमेंट करे, तो ये भी इनका क्वेश्चन है। तो चलिए सबसे पहले इनका पोर्टफोलियो देख लेते क्या कुछ चेंजेस किया जा सकता है, कहाँ पे एलोकेशन बढ़ाना चाहिए एंड कहाँ पे ये जो कैश है ये इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। सो दोस्तों इन्होंने टोटल इन्वेस्टमेंट किया है थ्री लैख सेवेंटी सिक्स थाउजेंड का। करेंटली पोर्टफोलियो का size three lakh seventy six thousand के ही आसपास आपको मिलेगा देखने को एंड अभी 160 का लॉस हो रहा है, यानी कि कोई बहुत बड़ा लॉस नहीं हो रहा है एंड एकदम फ्लैट इनका पोर्टफोलियो देखने को मिल रहा है। इनके पोर्टफोलियो में टोटल 11 स्टॉक्स देखने को मिल रहा है। तो चलिए अभी देख लेते कि वो जो 11 स्टॉक्स एंड कंपनीज है वो कौन-कौन से है। तो सबसे पहला जो कंपनी उन्होंने चूज़ किया है तो ये है आरती इंडस्ट्रीज़। इधर पे 56,000 का इन्वेस्टमेंट है एंड अभी इनको 9.6% का प्रॉफिट मिल रहा है। अच्छा एंड स्ट्रॉन्ग कंपनी है, कंटिन्यू किया जा सकता है, बट जि, जितना इनका पोर्टफोलियो उस हिसाब से काफ़ी अच्छा खासा ही एलोकेशन इन्होंने प्रोवाइड किया है। अभी ये जो एलोकेशन इसको कम करना चाहिए या बढ़ाना चाहिए वो हम थोड़ी देर बाद देखेंगे, क्योंकि बाकी जो कंपनी है वहाँ पे कैसा एलोकेशन उन्होंने प्रोवाइड किया है वो भी देखना काफ़ी ज़रूरी है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट कंपनी है एफएल। इधर पे 7,700 का इन्वेस्टमेंट है, 17% का प्रॉफिट मिल रहा है। तो ये एक हाई सी ए जी आर वाला कंपनी है, जब से लिस्ट हुआ है अच्छी रिटर्न्स कंपनी ने प्रोवाइड किया है, अच्छा ग्रोथ देखने को मिल रहा है इनके अर्निंग्स में, तो आप लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू करने की कोशिश कीजिए। नेक्स्ट दोस्तों इनके पास कंपनी बजाज फाइनेंस एंड इधर पे 14,400 का इन्वेस्टमेंट है, 6% का इनको हो रहा है प्रॉफिट। अभी जो पहली चीज़ मुझे यहाँ पे लग रहा है कि इन्होंने एलोकेशन यहाँ पे ज़्यादा प्रोवाइड किया है, क्योंकि 56,000 का इन्वेस्टमेंट आरती इंडस्ट्रीज़ में एंड बजाज फाइनेंस में सिर्फ 14,000 का इन्वेस्टमेंट है। तो मेरे हिसाब से बजाज फाइनेंस में अगर वो इन्वेस्टमेंट होता आरती इंडस्ट्रीज़ जैसा तो थोड़ा सा बेटर होता एंड पोर्टफोलियो थोड़ा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता। ओके, तो ये चेंज आप कर सकते हो, बजाज फाइनेंस में थोड़ा सा एलोकेशन मेरे हिसाब से बढ़ाना चाहिए।
उसके बाद दोस्तों इनके पास जो नेक्स्ट कंपनी है तो ये भी केमिकल कंपनी है। कंपनी का नाम है ब्लैक रोज, स्मॉल कैप है, छोटा है काफ़ी। 29,000 का इन्वेस्टमेंट है। जितना बजाज फाइनेंस में एलोकेशन है उसका डबल एलोकेशन ब्लैक रोज में इन्होंने दिया है। दो परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। अगेन मेरे हिसाब से यहाँ पे थोड़ा चेंजेस करना चाहिए क्योंकि बजाज फाइनेंस में एलोकेशन ज़्यादा होना चाहिए था। एक स्मॉल कैप कंपनी में इतना एलोकेशन यानी कि पोर्टफोलियो काफ़ी ज़्यादा वोलाटाइल हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों इनके पास next company Deepak Nitrite and इधर भी इन्होंने एक लाख से ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट किया है, वन लाख सिक्स थाउजेंड का, एंड अभी चार परसेंट का इनको लॉस हो रहा है। अभी कंपनी खराब है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, कंपनी काफ़ी अच्छा है, ग्रोथ स्टॉक है एंड अच्छे रिटर्न्स कंपनी लॉन्ग टर्म में देगा, बट एक मिड कैप कंपनी है एंड यहाँ पे जितना भी इन्वेस्टमेंट इनका है 3.7 लाख का, तो उसमें से एक लाख का डायरेक्टली इन्वेस्टमेंट दीपक नाइट्राइट में है। तो अगर आपने बहुत ज़्यादा स्टडी करके लिया है दीपक नाइट्राइट को, या अगर आपको फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट कंपनी का पता है या मैनेजमेंट के ऊपर अगर आपका कॉन्फिडेंस है तो आप कंटिन्यू कर सकते हो, बट अगर आपने रैंडमली पिक किया है तो मेरे हिसाब से एलोकेशन कम करना चाहिए। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट इनके पास कंपनी है DMart and one lakh forty four thousand का इन्वेस्टमेंट है, तो इधर पे तो बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है, दो परसेंट का अभी इनको लॉस हो रहा है। अभी कंपनी इन्होंने काफ़ी स्ट्रॉन्ग पिक किया है, काफ़ी अच्छा कंपनी है, बट फिर भी मेरे हिसाब से एलोकेशन को थोड़ा कम करके आप किसी स्ट्रॉन्ग और कंपनी में या पे वो जो पैसा है वो इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, क्योंकि 3.7 लाख का पोर्टफोलियो है एंड वहाँ से डायरेक्टली 1.4 लाख का इन्वेस्टमेंट डीमार्ट में किया है। तो अगेन स्ट्रॉन्ग कंपनी, अच्छा कंपनी प्रॉफिट आपको बना कर देगा, बट इसके अलावा भी और अच्छी कंपनी से तो वहाँ पे अगर निवेश करते हो तो ओवरऑल आपका जो रिस्क है वो एक कंपनी से हट जाएगा, रिस्क कम हो जाएगा एंड स्ट्रॉन्ग भी आपका पोर्टफोलियो बन जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट इनके पास company Indian energy exchange 4100 का इन्वेस्टमेंट है, अभी कोई प्रॉफिट नहीं है, बट अच्छा कंपनी है, आप लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकते हो। उसके बाद है लक्ष्मी केमिकल, अगेन एक केमिकल कंपनी है, 7100 का इन्वेस्टमेंट है, 3.8% का इनको लॉस हो रहा है, बट अच्छा कंपनी ये भी लॉन्ग टर्म में आपको प्रॉफिट कमा करके दे जाएगा। उसके बाद इनके पास नेक्स्ट है निफ्टी बीस एंड ज़्यादा तो इन्वेस्टमेंट है नहीं एंड 192 का ही इन्वेस्टमेंट है, तो इससे कुछ खास पोर्टफोलियो में फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो इसको इग्नोर करते हैं। एंड निफ्टी बीस में अगर आप निवेश करना चाहते हो तो कर सकते हो, काफ़ी आप कह सकते हो इन्वेस्टमेंट माना जाएगा अगर आपको स्टॉक्स के बारे में ज़्यादा पता नहीं है एंड आप सेफ इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो निफ्टी बीस में आप कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट कंपनी है प्रिंस पाइप, चार क्वांटिटी इन्होंने दिया है, चार प्लस दो टोटल छः क्वांटिटी है एंड यहाँ पे 4200 का इन्वेस्टमेंट है, ढाई परसेंट का लॉस हो रहा है। अच्छा कंपनी अभी क्योंकि ए एस एम लिस्ट में तो ज़्यादा कुछ परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा नहीं शॉर्ट टर्म में, बट लॉन्ग टर्म में शायद से कंपनी काफ़ी अच्छा रिटर्न प्रोवाइड कर सकता है। Then next company Tata Motors and 1400 का इन्वेस्टमेंट है, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं है, काफ़ी कंट्रोल में है लोकेशन एंड uh, अभी कोई प्रॉफिट भी इनको नहीं मिल रहा है। तो टाटा मोटर्स अच्छा कंपनी है एंड इलेक्ट्रिक व्हीकल।
सो दोस्तों ये था इनका टोटल पोर्टफोलियो एंड ये पोर्टफोलियो आपको कैसा लगा, आपके हिसाब से कैसा था एंड क्या कुछ चेंजेस करना चाहिए इस पोर्टफोलियो में, आप कमेंट करके ज़रूर बताना। तो इनके पोर्टफोलियो में टोटल 11 स्टॉक्स एंड कंपनीज देखने को मिल रहा है। एक्चुअली 11 नहीं 10 होगा, क्योंकि एक तो निफ्टी बीज है तो एंड वहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी काफ़ी कम है तो उसको हटा देते, तो टोटल 10 कंपनीज एंड स्टॉक्स इनके पोर्टफोलियो में। जिन 10 कंपनी में से आपको काफ़ी केमिकल कंपनीज देखने को मिलेंगे, जैसे कि आरती इंडस्ट्रीज़ है, उसके बाद ब्लैक रोज़, दीपक नाइट्राइट, टोटल 3 हो गए। उसके बाद लक्ष्मी केमिकल भी है, टोटल 4, 10 में से 4 तो केमिकल कंपनीज है। एंड केमिकल कंपनीज में एलोकेशन भी काफ़ी ज़्यादा है। एंड अगर आप देखोगे तो आई थिंक 50% के आसपास तो एलोकेशन इन्होंने प्रोवाइड किया है केमिकल कंपनीज में। यहाँ पे जितना भी इनका पोर्टफोलियो का साइज़ है, इसका 50% का एलोकेशन केमिकल कंपनीज में देखने को मिल रहा है। तो मेरे हिसाब से इस पोर्टफोलियो में थोड़ा सा डाइवर्सिफिकेशन की ज़रूरत है एंड कुछ अच्छे कंपनीज को ऐड करना चाहिए, जैसे कि दीपक नाइट्राइट में इन्होंने काफ़ी इन्वेस्टमेंट किया है, डीमार्ट में भी काफ़ी बड़ा इन्वेस्टमेंट है। तो मेरे हिसाब से बजाज फाइनेंस में आप थोड़ा सा एलोकेशन बढ़ा सकते हो, जितना इन्वेस्टमेंट इधर पे उतना एलोकेशन यहाँ पे अगर होता तो बेटर होता। एंड कुछ और भी स्ट्रॉन्ग कंपनीज को ऐड करना चाहिए इस पोर्टफोलियो में, लाइक डिवीज लैब का जो स्टॉक है इस टाइम पे काफ़ी डाउन चल रहा है, तो वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने का अच्छा मौका है। उसके बाद टाइटन एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, टाइटन में आप निवेश कर सकते हो। जुबिलेंट फूड है, रिलैक्सो को आप ऐड कर सकते हो। उसके अलावा आईटी स्टॉक्स मिसिंग है, तो आईटी स्टॉक्स को आप ज़रूर यहाँ पे ऐड कीजिए पोर्टफोलियो में, क्योंकि ग्रोथ सेक्टर है, ग्रोथ का वहाँ पे काफ़ी देखने को मिलेगा। सो, अगर आप आईटी में चूज़ करना चाहते हो टॉप कंपनीज में तो टीसीएस इन्फोसिस बेटर ऑप्शन है। अगर अगर आपको ज़्यादा रिटर्न चाहिए तो हैप्पीएस्ट माइंड या एलटीआई काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। एल यहाँ पे जो एल एन टी इन्फोटेक है वो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। एंड uh, उसके अलावा अगर आप एस्ट्रल को ऐड करते हो ये पोर्टफोलियो और स्ट्रॉन्ग बन जाएगा। एशियन पेंट पीडीलाइट है, तो स्ट्रॉन्ग कंपनीज़ की थोड़ी कमी है इस पोर्टफोलियो में, तो अगर आप पोर्टफोलियो को स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हो तो इन कंपनीज़ को ऐड कर सकते हो। एंड अगर आपको थोड़ा ज़्यादा रिटर्न कमाना है एंड मिड कैप कंपनीज़ में आप निवेश करना चाहते हो तो मेरे हिसाब से आवास फाइनेंशियल एक अच्छा कंपनी है, पॉलीकैब अच्छा कंपनी है, डॉक्टर लाल पैथलैब आप देख सकते हो, सोना कॉमस्टार जो कि रिसेंटली लिस्ट हुआ है वो भी एक अच्छा कंपनी देखने को मिलता है। तो इनके बारे में आप सोच सकते हो अगर आपको ज़्यादा रिटर्न कमाना है। अभी ज़्यादा अगर रिटर्न कमाना है तो रिस्क भी आपको थोड़ा ज़्यादा ही लेना पड़ेगा, तो वो चीज़ आपके दिमाग में होना चाहिए। अभी जो पोर्टफोलियो आपने क्रिएट किया है इससे ज़्यादा कुछ समझ में तो नहीं आ रहा है आपको आई थिंक अभी, क्योंकि मार्केट में कोई बहुत बड़ा करेक्शन हुआ नहीं है। तो जब मार्केट में करेक्शन आएगा या जब मार्केट में हम लोग को यहाँ पे बियर फेस देखने को मिलेगा, अभी तो बुल फेस चल रहा है, जब बियर फेस देखने को मिलेगा तो ये जो पोर्टफोलियो ब्लीड भी कर सकता है। ब्लीड मीन्स आप कह सकते हो कि काफ़ी यहाँ पे जो प्रॉफिट है वो कम हो सकता है, क्योंकि दीपक नाइट्राइट एक मिड कैप कंपनी तो फ्लक्चुएशन तो होगा। एंड ये चीज़ हमने रिसेंटली भी देखा कि 3000 का जो स्टॉक ये गिर के 2000 2100 तक चलाया था, तो इतना बड़ा फ्लक्चुएशन हुआ था। तो इस वजह से ऐसे कंपनीज में जब आप निवेश करते हो बहुत ज़्यादा पैसा तो फ्लक्चुएशन पोर्टफोलियो बेसिस पे काफ़ी ज़्यादा होगा।
एंड अदरवाइज अगर आपने स्टडी करके लिया तो कंटिन्यू कर सकते हो, अच्छा कंपनी है। बट ब्लैक रोज़ एक स्मॉल कैप कंपनी है, तो ब्लैक रोज़ में मेरे हिसाब से एलोकेशन कंट्रोल में होना चाहिए एंड बहुत ज़्यादा एलोकेशन प्रोवाइड नहीं करना चाहिए। तो अच्छे एंड जो स्ट्रॉन्ग कंपनीज है, जो बड़े वाली कंपनीज है, वहाँ पे आप मैक्सिमम एलोकेशन प्रोवाइड करने की कोशिश कीजिए। एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट का जो इन्वेस्टमेंट है वो आप लार्ज कैप कंपनी में कीजिए। एंड उसके अलावा और आपको यहाँ पे ज़्यादा रिटर्न कमाना है तो बाकी पैसा आप मिड कैप के जो अच्छे कंपनीज एंड लीडर कंपनीज है वहाँ पे, लाइक रिलैक्सो एक मिड कैप कंपनी है, दीपक नाइट्राइट भी मिड कैप कंपनी, बट अच्छी कंपनीज है, तो इधर पे आप निवेश कर सकते हो। एंड उसके बाद आप स्मॉल कैप कंपनी में निवेश कर सकते हो, बट एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट आप बजाज फाइनेंस, डीमार्ट, टाइटन जैसे कंपनीज में रखने की कोशिश कीजिए, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग एंड अच्छी कंपनीज है। सो, चलिए दोस्तों अभी देख लेते हैं कि लॉन्ग टर्म में ये अपने पोर्टफोलियो के जरिए कितना वेल्थ क्रिएट कर सकते। तो अभी इनका जो पोर्टफोलियो का साइज़ है ये three lakh seventy five thousand के आसपास है। अगर एक्सपेक्टेड रिटर्न हम यहाँ पे पकड़ कर चलते एट्टीन परसेंट का, कितना रिटर्न ये एवरेज कमाएंगे हर साल, इससे ज़्यादा भी हो सकता है, इससे कम भी हो सकता है। एंड जो टाइम पीरियड हमने लिया है ये पाँच साल का लिया है। तो आफ्टर फाइव ईयर्स जो टोटल वैल्यू निकल कर आ रहा है तो एट पॉइंट सिक्स लाख के आसपास या eight point five eight lakh के आसपास यहाँ पे निकल कर आ रहा है। ओके, तो ये पाँच साल बाद वेल्थ क्रिएट कर सकते जो करेंट पोर्टफोलियो इसके ज़रिए। इसके अलावा एस I P भी ये करेंगे एंड कितने का एस I P करेंगे, तो ये करेंगे डेढ़ हज़ार का एस I P. तो डेढ़ हज़ार हमने कर दिया है, एट्टीन परसेंट का एवरेज रिटर्न एंड पाँच साल तक अगर एस I P करते तो आफ्टर फाइव ईयर्स तो यहाँ पे डेढ़ लाख के आसपास टोटल वैल्यू देखने को मिल रहा है। यानी कि दोनों को अगर मिला दे तो आफ्टर फाइव ईयर्स टोटल दस लाख के आसपास जो पैसा ये इकट्ठा कर सकते पोर्टफोलियो के जरिए। ओके, सो अभी इन्होंने बताया कि टोटल दस साल तक ये अपने पोर्टफोलियो को कंटिन्यू करेंगे, जिसमें से पाँच साल का कैलकुलेशन ऑलरेडी हमने कर लिया है एस I P basis पे एंड लमसम बेसिस पे। तो पाँच साल का कैलकुलेशन कर लिया है, पाँच साल और करेंगे तो टोटल दस साल हो जाएगा। तो टोटल कितना यहाँ पे पैसा बन रहा था S I P and lump sum मिलाकर दस लाख के आसपास आफ्टर फाइव ईयर्स। एंड पाँच साल के बाद और पाँच साल कंटिन्यू करेंगे तो दस लाख हमने इन्वेस्टमेंट ले लिया, एट्टीन परसेंट का एवरेज रिटर्न फिर से ले रहे हैं। एंड पाँच साल तक अगर और ये कंटिन्यू करते तो आफ्टर फाइव ईयर्स यानी कि after total ten years twenty two point eight lakh का वेल्थ ये क्रिएट कर सकते हैं इस पोर्टफोलियो के जरिए। अगर एस I P को और कंटिन्यू करते या एस I P का अमाउंट ये इंक्रीज कर देते तो ये जो फिगर है और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा, या अगर और भी लंबा ये होल्ड कर सकते तो भी ये फिगर और बढ़ जाएगा। जैसे कि अगर यहाँ पे पाँच साल की जगह इसको हम दस साल कर देते यानी कि टोटल हो जाएगा पंद्रह साल, तो आफ्टर फिफ्टीन ईयर्स फिफ्टी टू लाख का वेल्थ क्रिएट ये कर सकते इस पोर्टफोलियो के जरिए।
तो दोस्तों ये था आज का हमारा portfolioreviewlive का वीडियो। इस पोर्टफोलियो के रिलेटेड आपका क्या राय है आप कमेंट करके ज़रूर बताना, जिससे इनको और भी ज़्यादा मदद मिल सके। एंड मेरे हिसाब से एलोकेशन को थोड़ा सा और डाइवर्सिफाइड करना चाहिए, तो उस चीज़ के ऊपर ध्यान इनको देना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर देना, तो ऐसे ही अपडेटेड वीडियोस आप लोगों को डेली बेसिस पे मिलते रहेंगे। नीचे दोस्तों Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा, चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो। एंड अगर कुछ एक्स्ट्रा पाना है तो you can join us as a member. तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.